Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं और experience video. जी हाँ दोस्तों, ये हमारा वीडियो है जो दिल्ली से, और वहाँ जो स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुआ है उसका जो एक्सपीरियंस है आज का, वही हम आपको शेयर करने वाले इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। जिन स्टूडेंट्स का भी बाकी है उनके लिए तो ख़ास तौर पे, लेकिन जिनका हो चुका है उनको भी काफ़ी कुछ देखिए समझने को मिलेगा कि इस प्रकार जो है समय के साथ जो है बदलाव हो चुका है। और जितने भी स्टूडेंट्स जो हैं सी, जी हाँ दोस्तों, ग्रुप सी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है, क्योंकि उनको कुछ सीखने को मिलेगा कि क्या स्पेशल ऐसा है जो रोज़ बदलाव होते जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, एक समय था जब लगभग 10 से 15 दिन आप लगातार वीडियोस देखते होंगे, वहाँ पे आपको एक ही सिस्टम था कि आपको आटा सानना है, फिर रोटी बनाना है, फिर उसके बाद आपको लौकी काटना है, सलाद काटना है वगैरह वगैरह। में हमने यहाँ पे काफ़ी वीडियोस आपने देखे होंगे अदर यूट्यूबर्स के भी, और हमारे पे भी कम से कम आपने उनतीस से तीस वीडियो आपने देख चुके होंगे लगभग, और सभी वीडियोस में आपने यही सब देखा। बट दोस्तों अब जो हो रहा है वो हो रहा है चेंजेस, यानी कि खुद जितना भी खाना आपसे बनवाया जा रहा था अब जो है अब नए खाने को बनवाया जा रहा है, यानी कि कुछ नए चेंजेस, रेसिपी में अब हो रहा है बदलाव। तो अब ये बदलाव क्या है, अब कौन सी नई चीज़ें आपको ऐड ऑन करनी पड़ रही है, वही सब हमको बताने वाले इस वीडियो के अंदर, क्योंकि आज जो हुआ वही आपको बताना है इस वीडियो में, जो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों अगर आप, आप स्मार्ट नौकरी चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि दोस्तों आपको जब भी हमारी RPF से संबंधित कोई भी नई अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले मिल जाए। साथ ही दोस्तों स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। जैसे ही कोई भी सरकारी नौकरी का फॉर्म निकलता है, उस फॉर्म का नोटिफिकेशन, उस फॉर्म को कैसे भरना है, स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपसे ये बात करूँगा दोस्तों कि आज जो हुआ वो हम शुरू से बताएंगे आपको, क्योंकि मैं अपने हर वीडियो में एक चीज़ बताता हूँ कि डॉक्यूमेंटेशन से लेकर एंड तक। तो आज भी हम सेम उसी तरह से स्टार्ट करेंगे ताकि हमारा हर स्टूडेंट जो भी पहली बार वीडियो देखे उसे पता चल जाए कि स्टेप बाय स्टेप क्या है। सबसे पहले चीज़ दोस्तों, आपके डॉक्यूमेंट्स को कैसे रेडी करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली चीज़ मैं आपको ऐसा बताता हूँ आपको, एडमिट कार्ड। जी हाँ, आपको आपका एडमिट कार्ड जो है सबसे पहले उसे तैयार रखना है। तो एडमिट कार्ड आपका जब रेडी हो जाए तो उसका जो है जेरोक्स मार लीजिए सबसे पहले उसको। फिर नंबर दो पे आता है दसवीं या बारहवीं जो आपके पास अवेलेबल है, यानी कि दसवीं का सर्टिफिकेट या मार्कशीट, या फिर बारहवीं का पासिंग सर्टिफिकेट या मार्कशीट, दोनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उसका ज़ेरॉक्स कर लीजिए। और दो कॉपी बनाएंगे आप, हर चीज़ के दो ज़ेरॉक्स लेंगे और दो बंच बनाएंगे, और सब चीज़ में दो एडमिट कार्ड होगा आपका, दो आपका दसवीं के मार्कशीट होंगे। उसके बाद नंबर तीन पे जो आते हैं वो आता है हमारा जाति प्रमाण पत्र, यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट। अब कास्ट में देखिए S C, S T, O B C, ईडब्ल्यूएस जो भी कास्ट आपकी है, जिस कास्ट आप बिलोंग करते हैं उस कास्ट का सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट हो तो बहुत ही बेहतर है। तो आपको क्या है, आगे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपके पास स्टेट है तो भी चलेगा दोस्तों, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है ट्रेड टेस्ट में। वहाँ पे आपको समय दिया जा रहा है जो आपको फाइनल कॉल है दोस्तों। जो चीज़ आपको इंपॉर्टेंट ये है कि मेडिकल के बाद भी आपको जो है सेंट्रल में ही आपको अपना सर्टिफिकेट देना होगा। तो अभी से आप एप्लीकेशन देके अप्लाई कर सकते हैं जिन जिन स्टूडेंट्स का सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में नहीं है। अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट चाहिए तो आप जो है इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। जो नोटिफिकेशन जारी हुई थी सात सौ अट्ठानवे पोस्ट की, वहाँ पर आप जाके पैरा चेक कर सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन में। तो वहाँ पर देखिए इसका फॉर्मेट दिया हुआ है। तो सेम फॉर्मेट अगर आपके जो तहसील है या फिर आपका ब्लॉक है अगर वहाँ पे नहीं है तो आप क्या कीजिए, उसी चीज़ को सेम प्रिंट ले लीजिए या फिर उसे टाइप करवा लीजिए और सेम फॉर्मेट में अपने तहसीलदार से जो है उस फॉर्मेट में अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। तो ये हो गया जाति प्रमाण को लेकर हमारी सारी बातें। तो दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन को लेकर आपका जो थी जो भी कागज़ है वो एकदम पक्का रखिए। अब दोस्तों सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैंने बताया नहीं अभी तक, वो है आपका आईडी कार्ड। वैसे आईडी कार्ड आप सभी को पता है, बट बताना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि आप एक भी डॉक्यूमेंट्स भूलेगा नहीं। आईडी कार्ड में आप क्या ले जा सकते हैं, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटिंग कार्ड। ये तीन चीज़ें आपकी मान्य होगी। आप ये सोच रहे होंगे कि पैन कार्ड या कॉलेज आईडी, इस प्रकार का कोई भी प्रूफ नहीं लगेगा। आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट हमेशा जो है आईडी प्रूफ को लेके सतर्क रहता है और काफ़ी बारीकी से चेक होता है। अगर आधार कार्ड है तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका बायोमेट्रिक अगर होता है तो आपको आसानी से जो है क्लेरिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये चीज़ें हो गई आपके डॉक्यूमेंटेशन को लेके। अब हम बात करेंगे हमारे आगे के प्रोसेस में। तो आगे का प्रोसेस क्या होता है दोस्तों, आपको पता है कि लगभग 400 से लेके 500 स्टूडेंट्स पर डे आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, संख्या बढ़ती जा रही है क्योंकि आखिरी समय है, तो जितने भी दिल्ली कपूरथला में हैं वहाँ पे स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ती जा रही है। और आपको टाइमिंग का भी इशू काफ़ी है, तो टाइमिंग को लेके हमारे स्टूडेंट ने मैसेज किया, सर हम दूर से जा रहे हैं, ट्रेन बाई चांस लेट हो जाती है, क्योंकि ऑलरेडी हम जो है समय से तीन चार घंटा पहले पहुंच रहे हैं, लेकिन समटाइम्स ऐसा हो रहा है कि टाइम समय से लेट जो ट्रेन चल रही है, जो आपको पता है कि काफ़ी बारिश का सीज़न है, तो हमने उनसे कहा कि अगर आपको टाइमिंग का कोई इशू है तो दोस्तों का टाइमिंग को आप लगभग जाने, जो इसका एंड समय ये है कि सात बजे तक शाम तक आपका जो है ले रहे हैं। बट अगर आपकी संख्या ज़्यादा है, जैसे स्टूडेंट्स आपके साथ जो ज़्यादा हैं उसी ट्रेन में आ रहे हैं, दस से पंद्रह हैं, तो आपको आखिरी समय तक जो है मौका दिया जाता है नौ बजे तक। तो आपको टाइमिंग का लेकर कोई भी इशू नहीं है, दो तीन घंटा चार घंटा लेट भी जाएंगे तो भी कोई इशू नहीं, आपको ट्रेड टेस्ट में ले लिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पे जो चार सौ स्टूडेंट आते हैं आपको पता है एक साथ तो होगा नहीं सबका टेस्ट, तो इनको क्या किया जाता है, बैच में डिवाइड किया जाता है और बैच में संख्या होती है बीस बीस की। अब बीस बीस की संख्या हो रही है तो यहाँ पे आपको क्या कर दिया जाता है दोस्तों, batch number one two three four five six seven, इस प्रकार आपको जो है बैच का जो है नंबर दे दिया जाता है। अब आपको जो है बैच वाइज बुलाया जाएगा। तो चलिए हम बैच वन को बुला लेते हैं। तो बैच वन को जब बुला लिया जाएगा तो यहाँ पे इसी तरह का टेबल बना होगा दोस्तों। वहाँ पे आपको पहला राउंड होगा, यानी कि फर्स्ट राउंड। तो फर्स्ट राउंड में क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको सब्जियाँ रखी होंगी, और यहाँ पे आपको मसाले। एक कांस्टेबल आपका क्या होगा, वो आपसे सब्जियों के बारे में पूछेगा, दूसरा कांस्टेबल आपको मसाले के बारे में पूछेगा। अगर ये राउंड आप पास करते हैं तो ही आप सेकेंड राउंड में जाएंगे, अगर नहीं तो मगर हो जाएगा दोस्तों, यहीं से आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये राउंड आपको पास होना बहुत ज़रूरी है। आप हमारे चैनल पे भी जा सकते हैं या फिर किसी और का अगर आपको पसंद आया होता है या फिर आप इंटरनेट से पढ़ना चाहते हैं, आप सभी मसालों के नाम पढ़ेंगे। वैसे हमने Smart News चैनल पे 80 प्रकार के मसाले सबका पिक्चर्स के साथ, एचडी पिक्चर के साथ नाम बताए हुए हैं, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। सभी मसालों के नाम रट लीजिए, सब्जियों के नाम पढ़ लीजिए, क्योंकि यही दो चीज़ें आपको जो है फर्स्ट राउंड में पूछी जाने वाली हैं। फर्स्ट राउंड के बाद हम जाते हैं अपने सेकंड राउंड में। सेकंड राउंड में क्या है दोस्तों, आज का दोस्तों जो ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आज जो रोज़ हम बताते थे कि रोटी बनवाया जा रहा है आपसे, सब्जियां कटवाई जा रही हैं आपसे, ऑमलेट बनवा रहे थे आपसे, तो दोस्तों अब ये चीज़ें नहीं हो रही हैं। जी दोस्तों, आज के डेट में ये चीज़ें नहीं हुई। आज स्टूडेंट से फास्ट फूड बनवाने को कहा गया था। फास्ट फूड में आपको पता है क्या क्या आता है, बट हम बता देते हैं आपको। आज कहा गया था कि आप पकौड़े बनाओ, किसी से कहा गया आप कटलेट बनाओ, क्योंकि हमारे स्टूडेंट से जो कहा गया था वो था पकौड़े। तो हमारे स्टूडेंट ने बताया कि सर मेरे से पकौड़े बनाने के लिए कहा गया था, तो पहले मैंने प्याज काट लिया यानी कि कांदा, तो उसे काट लिया बारीक बारीक। उसके बाद जो है थोड़ी सी मिर्च काट ली, उसमें मसाला मिक्स किया, हल्दी मिक्स किया, और ये बेसन जो होता है उसे घोरा थोड़ा सा, उसमें फेंट के फिर उसके बाद मैंने उसे तल के जो है रिप्रेजेंट किया, मतलब सामने अपने एग्जामिनर के उन्होंने आया टेस्ट किए। उसके बाद जो है मुझे नेक्स्ट राउंड के लिए फिर भेजा गया, मतलब दूसरा काम करवाया गया मुझसे। तो ये है दोस्तों, अगर आप जो है पहला राउंड क्लियर करते हैं मसालों और सब्जियों के नाम के बाद, तो फिर आज आपको जो है पकौड़े, कटलेट, तो इस प्रकार जो है पराठा, आलू के पराठे, आपको जाते हैं कि कितने सारे फूड्स होते हैं स्नैक्स में यूज़ होते हैं फास्ट फूड में, तो उनमें से जैसे कि आप समोसा ले सकते हैं, कटलेट ले सकते हैं, भजिया ले सकते हैं, पालक की भजिया लिया जा रहा था। तो यहाँ पे दो तीन वैरायटी थी पकौड़ों में, तो मैं वो आपको बता देना चाहूँगा कि देखिए आपके पास जो है समय दिया रहेगा लगभग, वो लगभग आपके पास जो है सफिशिएंट समय रहता है, तो आपको कोई समय की कमी नहीं है, आप आसानी से जो है बना सकते हैं। बट ये है कि आपको जो है सतर्कता रखनी है और रेसिपी पे ध्यान देना है, यानी कि आप नमक ज़्यादा डाल मत देना, आपके पकौड़े कच्चे ना हो, अच्छी तरह से पके हुए होने चाहिए, जलना भी नहीं चाहिए। मतलब आप प्रैक्टिस भी कीजिए और साथ में अच्छी तरह से जो है उसको बना के दिखाइए, तब जाके आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है। आप ही को पता है, सभी को पता है दोस्तों कि 400 में से 7 से ज़्यादा स्टूडेंट कभी पास नहीं हो रहे अभी तक जितना भी ट्रेड हुआ है टेस्ट, तो 7 से 8 स्टूडेंट अगर पास हो रहे हैं तो आप जान सकते हैं कितने लोग जो हैं फेल हो रहे हैं। और ये 7 और 8 स्टूडेंट कितने स्पेशल हैं, कितने ज़्यादा टैलेंटेड हैं, वो इसी बात से दर्शाता है कि इन्हें पकौड़े बनाने के लिए कहा जाए तो भी ये आगे हैं, इनसे रोटी बनवाई जाए तो भी ये आगे हैं। तो ये चीज़ें कहाँ से आती हैं दोस्तों? ये आती है एक्सपीरियंस से, ये आती है अनुभव से। अनुभव कहाँ से आता है? ये एक दूसरे के वीडियोस देखते हैं, घर पे जाके अपने पेरेंट्स से सीखते हैं, या फिर अपने फ्रेंड सर्कल से सीखते हैं, या रेसिपीज़ के चैनल्स लगाते हैं वहाँ से सीखते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें उनको जो है एक्सेप्ट जो होती है वो सारी चीज़ें वहाँ से सीखने को मिलता है, जहाँ से ये लोग सीख सकते हैं। यानी कि इनकी सीखने की जो भूख है वो कभी कम नहीं होती। तो इसी प्रकार दोस्तों आपको क्या करना है, मैं आपको बता देता हूँ आपको स्टेप वाइज। इनसे तो सिर्फ प्याज के पकौड़े कहा गया था, लेकिन आपको जो है जिनका भी बाकी है वो पालक के पकौड़े, मेथी के पकौड़े, मूंग दाल के पकौड़े, तो जो जो पकौड़े आपने अभी तक खाया है शॉप में, उन सभी पकौड़े की जो है रेसिपी पढ़ लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, घर पे आप लाइए, खुद ही खा लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आप तो आपका वेस्ट भी नहीं जाएगा, आप अपने टेस्ट भी ले लेंगे और आपको सीखने को भी मिल जाएगा। तो ये सभी जो है पकौड़ों की जो रेसिपी है वो आपको अच्छी तरह से पढ़नी है दोस्तों और उसकी प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आपके आगे वाले ट्रेड में आपको, आपको भी पकौड़े बनाने के लिए दे दिया जाएगा, आपको भी जो है कटलेट बनाने के लिए दिया जाएगा, समोसा बनाने के लिए दिया जाता है, वड़ा बनाने के लिए दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, वड़ा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वड़ा पाव जो आप जानते हैं काफ़ी फेमस है मुंबई शहर का, तो वड़ा पाव भी बनाने के लिए दिया जा सकता है। पाव ऑलरेडी आपको मार्केट से मिलेगा, लेकिन वड़ा तो आपको बनाना होगा। किस प्रकार आपको उसको आटे को सानना, यानी आलू को जो अच्छी तरह से पकाना है, उबाल के वो रखा रहेगा, उसको आपको सिर्फ तैयार करना है उसका मसाला, और उसके बाद उसको छान के आपको देना है। तो ये सब वड़ा बनाना, समोसा बनाना, कटलेट बनाना और पकौड़े छानना, ये सब सारी चीज़ें जो है फास्ट फूड के अंदर आती हैं, यानी कि स्नैक्स में होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है अच्छी तरह से एग्जामिन करनी है और इसी से आपसे अब इसकी भी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों। जिन जिन स्टूडेंट का ग्रुप सी में है उनको तो पूरी तरह से जो है तैयारी में लग जाना है, क्योंकि अब जो है रेसिपी जो है बढ़ गई है। आप बंगाल में हैं, बंगाल की भी रेसिपी यूज़ होगी, आपको स्नैक्स भी यूज़ होगा। स्नैक्स मोस्टली जो है सेम होता है सब जगह, बट उसमें भी अगर डिफरेंस आएगा वो भी हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो फिलहाल दोस्तों आपको सभी जितने भी स्नैक्स है अब उस पर ध्यान देना है। अब रोटी, ऑमलेट और ये सब छोड़ दीजिए, क्योंकि अब नई चीज़ आ चुकी है, तो अब नई चीज़ की तैयारी कर लीजिए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों इस वीडियो को आपको ये समझने को मिल चुका है कि क्या आप चीज़ आपको जो है नए अपडेट हो चुका है। तो मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नए एक्सपीरियंस, एक नए सेलेक्टेड स्टूडेंट के साथ। ये स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ था, उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आप सभी को भी दोस्तों, क्योंकि आपका भी सिलेक्शन हो, हम ऐसी कामना करते हैं। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, नई अपडेट के साथ।